हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel coin hub India में। दोस्तों जैसे आज आपको पता है ये आपके सवाल जवाब वाली वीडियो है। तो दोस्तों इसमें ख़ास बात एक ये है कि इसमें बस एक ही सवाल कवर करा जाएगा जिसे एक सब्सक्राइबर ने पूछा है और काफ़ी ज़्यादा ऐसा बढ़िया क्वेश्चन पूछा है कि इसके लिए मेरे को फुल एक वीडियो बनानी पड़ी है। मगर दोस्तों ये सवाल ज़रूर इन्होंने पूछा है, मगर इसमें हेल्प आप सबकी होगी, ठीक है। तो ये वीडियो आप लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर आपके पास कोई पुराने ओल्ड सिक्के पड़े हैं जो जनरल सर्कुलेशन में इशू हुए थे, ठीक है, तो आपको ये वीडियो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तभी आप आज की मार्केट करंट मार्केट वैल्यू पता लगा पाएंगे कि आपके सिक्के की कोई वैल्यू है या नहीं है, और है तो कितनी चल रही है मार्केट में, वो मैं आज की करंट मार्केट वैल्यू आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, ज़रा भी स्किप ना करना। और आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना, और वीडियो आपको समझ आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो अपने यार दोस्तों में शेयर करिए दोस्तों, ठीक है। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए पहला सवाल किसने पूछा है दोस्तों। पहला सवाल पूछा है सुनील चौधरी जी ने। तो दोस्तों यही एक सवाल है जो मैं एक इसी वीडियो में कवर करने वाला हूँ। आप सब लोग पढ़ सकते हैं क्या लिखा है सुनील जी ने। Hash tag coin India sir ji, आजकल यूएनसी कॉइन में कॉइन कलेक्टर रुचि ले रहे हैं, रुचि दिखा रहे हैं मतलब, ठीक है। तो जो कॉइन कलेक्टर मार्केट से कॉमन कॉइन कलेक्ट कर रहे हैं तो उसकी कोई फ्यूचर में वैल्यू है या नहीं, ये इन्होंने बहुत ही बड़ा सवाल पूछा है, ठीक है। और ये सवाल पे मैं फुल वीडियो बनाने के लिए हमारी टीम ने बोला कि इस पे पूरी एक फुल वीडियो बना के अपडेट करिए चैनल पे। अब देख अभी तक ऐसी एक वीडियो डाली नहीं थी मैंने, जो मैं आपको एक ही वीडियो में जो भी जनरल सर्कुलेशन में इशू हुए थे आम पब्लिक के लिए, जनरल सर्कुलेशन का मतलब है आम सर्कुलेशन में जितने भी पब्लिक होती है सबके लिए लॉन्च हुए थे, उनमें से कौन कौन से सिक्के की कीमत है और कौन से रेयर कैटेगरी में आते हैं। सिर्फ और सिर्फ रेयर की बात करूंगा दोस्तों मैं, ठीक है। आते तो बहुत सारे भी हैं, स्केर्स कैटेगरी के भी हैं, मगर मैं इसमें वीडियो में आपको रेयर कैटेगरी की जानकारी देने वाला हूँ कि कौन कौन से जो जनरल सर्कुलेशन में इशू हुए थे सिक्के जो आज रेयर कैटेगरी में है और उनकी अच्छी खासी कीमत भी है, ठीक है दोस्तों। इसमें मैं आपको <clears throat> दोस्तों मेरी तबीयत ठीक नहीं है, थोड़ी सी आवाज़ ऐसी होगी, तो इसमें से जो भी है मैं आपको बस कॉमनेटिव कॉइन की इसमें इंफॉर्मेशन नहीं दूंगा, देता तो दोस्तों वीडियो दो घंटे की बन जाती, इसीलिए मैं इसमें सिर्फ और सिर्फ रिपब्लिक इंडिया के जो जनरल सर्कुलेशन में इशू हुए थे, उनको इनको कवर करूँगा। कॉमनेटिव नहीं करूँगा इसमें, जिसके पीछे एक चित्र बना होता है, किसी का भी सुभाष चंद्र बोस जी का ले लो। ऐसे कॉइन कवर नहीं करूँगा इस वीडियो में, सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल कॉइन कवर करूँगा जो आप सब लोगों के पास होते हैं। और आप कई लोग मेरे को कमेंट करके पूछते हैं, सर ये है ये है, व्हाट्सएप पे इमेज भेजते हैं, तो मैं आपको इसी वीडियो में कवर कर रहा हूँ ये सब चीज़ें। तो इसमें आप देखिए आपके पास इनमें से कोई rare coin है तो वो बिल्कुल ज़रूर बिकेगा, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला कौन सा कॉइन है। और इन्होंने ये भी पूछा था कि मार्केट में से कॉइन से कौन सा कॉइन कलेक्ट करने चाहिए। तो इसमें मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहूँगा पहले कि यूएनसी, देखिए यूएनसी और जो प्रूफ सेट होते हैं वो गवर्नमेंट से इशू होते हैं, और ये चीज़ में आप इन्वेस्ट करेंगे तो फ्यूचर में आपको बेनिफिट ज़रूर होगा। जैसे ही वो लॉन्च होता है उसी टाइम आप लेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा बेनिफिट आगे फ्यूचर में होगा। मगर कोई बात नहीं, कुछ रेयर सेट होते हैं, जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा क्रॉप साइंस का हो गया, फर्स्ट स्ट्राइक तो बहुत ही ज़्यादा कीमती है, सेकंड स्ट्राइक उसके आधे रेट पे है। रेट मैं बाद में बता दूंगा, अगले एक वीडियो बना के आप अपडेट कर देना, आपको यूएनसी कॉइन के इंफॉर्मेशन चाहिए तो यूएनसी सेट की, सॉरी, ठीक है ना। प्रूफ सेट भी इसमें मैं कवर कर दूंगा। उसमें कुछ आते हैं रेयर, वल्लभ भाई पटेल का है, शिवाजी का है, तो ये कुछ रेयर सेट है, ठीक है ना। और रुचि बिल्कुल उसमें लेनी भी चाहिए, उसमें वैल्यू काफ़ी अच्छी आपको मिल सकती है। जो अभी मैंने टूरिज़्म का ख़रीदा था वो हमारे कलेक्टर ने मेरे से मांगा और मैंने सेल कर चुका हूँ उसको। सब्सक्राइबर है हमारे बहुत पुराने, गैंगटॉक से हैं, तो उन्होंने मेरे से मांगा और मैंने उनको बेच दिया। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको एक और बात बताना चाहूँगा कि दोस्तों मैं हर महीने लाखों रुपए के कॉइन ख़रीदता हूँ और लाखों रुपए के सेल करता हूँ, ठीक है ना। यूट्यूब में वीडियो बनाने का इनकम का नहीं है मेरा कुछ मैटर, मेरा यूट्यूब पे बस इसीलिए आता हूँ कि आप लोगों को थोड़ी मैं हेल्प कर सकूँ अपने हैंड पे जितना हो सके वीडियो बना के, कि आपको बस अपडेट मिल जाए। जैसे दोस्तों आपको बाकी यूट्यूबर फेक इन्फॉर्मेशन देते हैं, तो मेरे चैनल पे कभी आपको कोई फेक इन्फॉर्मेशन देखने को कभी नहीं मिलेगी, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ जेन्युइन, क्योंकि मैं दोस्तों इसी लाइन का हूँ तो मुझे नॉलेज है बहुत अच्छी खासी है, तभी मैं आपको हेल्प करने के लिए आगे आया हूँ कि आप सब लोगों की हेल्प होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो देखिए मैं आपको शुरू कर रहा हूँ। जो भी आज़ादी के बाद से कॉइन आए थे, सबसे पहले घोड़े वाला कॉइन कवर करूँगा 1 पैसे का। आज़ादी के बाद से ही शुरू कर रहा हूँ, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से जो भी सिक्के अपने प्रकाश में आए थे अपने इंडिया में, तो उसमें से कौन-कौन से जनरल सर्कुलेशन में आपके लिए फ़ायदेमंद होंगे, उस सिक्कों को इस वीडियो में कवर करना शुरू कर रहा हूँ। तो ये आप पहला कॉइन देखिए, एक पाई, ये 1 पाई है, ये अपने इंडिया में इशू हुई थी, ठीक है। अब मैं इसकी फुल इन्फॉर्मेशन नहीं दूंगा, बस ये बताऊंगा कि इसका मेटल क्या है और कौन से सन का आपको कलेक्ट करना है, ठीक है। मिंट कौन सी होनी चाहिए, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी दोस्तों। मैं सिर्फ शॉर्ट में इंफॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ इस वीडियो में। इसके मेटल की बात करें तो ब्रॉन्ज है, वेट की बात करें तो तीन ग्राम का होगा, साइज़ इसका इक्कीस एम एम है, ठीक है। अब दोस्तों इसमें एक रेयर मिंट आती है, हैदराबाद मिंट, ठीक है। डायमंड कट होगा, मतलब डायमंड बना के बीच में कट होगा, एक लाइन होगी, वो होती है हैदराबाद मिंट। और रेयर कैटेगरी में वैल्यू जा रही है पंद्रह हज़ार रुपये से बीस हज़ार रुपये के बीच में, ठीक है। कॉइन की कंडीशन बहुत अच्छी होनी चाहिए तो आपको बीस हज़ार रुपये भी मिल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं किसका है, मतलब दोस्तों नेक्स्ट सिक्का देखते हैं किसका है। ये देखिए आप, नेक्स्ट टू आना है, ये होगा आपके पास, ये आप देख रहे होंगे बुल बना हुआ है, ठीक है, टू आनास है। अब इसमें भी कोई रेयर है वो मैं आपको बता रहा हूँ, तो आपके पास है, आप मैच कर लेना। तो दोस्तों इसके मेटल की बात करें तो निकल है, वेट की बात करें तो लगभग छः ग्राम का कॉइन होगा, साइज़ इसका होगा साढ़े पच्चीस एम एम, थिकनेस इसकी one point seven three M M है। इसमें आपको उन्नीस सौ पचपन का आधा आना बॉम्बे मिंट का जो रेयर कैटेगरी में है, वैल्यू है तीस हज़ार रुपये से पचास हज़ार रुपये के बीच में। अगर यूएनसी कंडीशन में है सिक्का तो आपको, आप मान सकते हैं कि आपको पचास हज़ार से भी ऊपर मिल सकते हैं, ठीक है। यूएनसी में होना चाहिए सिक्का, यूएनसी माने एकदम ब्रांड न्यू सिक्का चमचमाता हुआ। अगर सिक्का घिसा हुआ है तो आपको तीस हज़ार रुपये में मिल जाएंगे, ठीक है दोस्तों। लिस्ट का नेक्स्ट कॉइन ये है। तो दोस्तों इसमें पच्चीस कॉइन की इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ, ठीक है। जो भी जनरल सर्कुलेशन में इश्यू हुए थे रेयर कैटेगरी के कॉइन, वो पच्चीस है इसमें। तो पच्चीस के पच्चीस एक ही वीडियो में मैं आपके लिए कवर कर रहा हूँ। ये आप देखिए आधा रुपया है, एक बटा दो रुपीस लिखा हुआ है। अब इसमें कौन सा आपको कलेक्ट करना है, इसके मेटल की बात करें तो निकल है, वेट की बात करें तो लगभग छः ग्राम का होगा कॉइन, साइज़ इसका चौबीस एम एम है, थिकनेस इसकी one point seven five M M है। उन्नीस सौ पचास का आपको कैलकाटा मिंट का कलेक्ट करना है, वैल्यू है यूएनसी में एक हज़ार रुपये। उन्नीस सौ पचपन का आपको बॉम्बे मिंट का कलेक्ट करना है। ये दोस्तों आप लिख लीजिए या वीडियो डाउनलोड कर लो, ठीक है, आपको हेल्प होती रहेगी आपके पास ऐसे कोई कॉइन है तो। या आप स्क्रीनशॉट लेके रखिए जो मैं बोल रहा हूँ, आप लिख के रखिए दोस्तों। ये आप फ़ोटो देख के स्क्रीनशॉट ले लेना और लिख लेना कि मैंने क्या वैल्यू बताई है, नहीं तो आप भूल जाएंगे और फिर मुझे भेजेंगे कि ये आपने बताया था। तो आप वीडियो पर दोबारा देखना, मैच करना मैंने क्या बताया आपको, ठीक है। उन्नीस सौ पचपन का बॉम्बे मिंट का आपको मैंने बता दिया है, वैल्यू है एक हज़ार रुपये।
इसमें आपको दो कलेक्ट करने हैं, ठीक है ना, आधा पैसा, 1950 और 1955। 1950 कैलकाटा मिंट, 1955 बॉम्बे मिंट, दोनों की वैल्यू एक हज़ार रुपये है आज की डेट में current market value. Next question देखिए, वो नेक्स्ट कॉइन देखिए दोस्तों, ये है 1 रुपीज़ का जो उन्नीस सौ चौवन में इशू हुआ था, ठीक है। ये 1 रुपीज़ आप ठीक से देखिए, उन्नीस सौ चौवन नीचे। ये काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग में है कॉइन इस टाइम, बहुत ही ज़्यादा डिमांड में है और इसकी वैल्यू भी बहुत तेज़ भाग रही है दोस्तों। आज से मैं एक साल पहले बताना चाहूँगा आपको, ये हज़ार रुपये ग्यारह सौ रुपये में बिकता था ये कॉइन, सात सौ से एक हज़ार रुपये ग्यारह सौ के बीच में, और आज इसकी वैल्यू डबल हो गई है एक साल में। इसके मेटल की बात करें तो निकल है, वेट की बात करें तो साढ़े ग्यारह ग्राम का है ये सिक्का, साइज़ इसका है अट्ठाईस एम एम, थिकनेस इसकी two point six five M M. दोस्तों हाँ, ये थोड़ा मोटा सिक्का होगा, ठीक है। 1950 और उन्नीस सौ चौवन में इशू हुए थे ऐसे सिक्के, तो सिर्फ और सिर्फ रेयर कैटेगरी में आता है उन्नीस सौ चौवन का, बॉम्बे मिंट की तरफ से जो इशू हुआ था। मार्केट वैल्यू की बात करें तो यूएनसी में बाईस सौ से पच्चीस सौ के बीच में ये सिक्का आपको देखने को मिलेगा इस टाइम मार्केट में। मगर दोस्तों कई लोग मनमानी कर रहे हैं तो तीन हज़ार रुपये का भी इसको बेच रहे हैं, ठीक है। जो वैल्यू है मगर वो बाईस सौ से पच्चीस सौ यूएनसी है। अगर सिक्का घिसा हुआ है तो वैल्यू कम होएगी, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट कॉइन देखिए वीडियो का, 2 पैसे का है। इसके मेटल की बात करें तो एल्युमिनियम है, वेट की बात करें तो लगभग एक ग्राम का कॉइन है दोस्तों ये। साइज़ इसका है बीस एम एम, थिकनेस इसकी one point five M M. आपको ये कॉइन बस nineteen sixty nine Bombay mint का कलेक्ट करना है। वैल्यू है एक हज़ार से बारह सौ रुपये के बीच में यूएनसी। अगर दोस्तों कॉइन घिसा हुआ है तो ढाई सौ से तीन सौ रुपये वैल्यू है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ रेयर कैटेगरी कवर कर रहा हूँ इस वीडियो में मैं। स्केर्स भी आती हैं मगर वो अगली कभी वीडियो में करूँगा मैं आप लोगों की डिमांड के ऊपर, मगर इसमें सिर्फ रेयर चीज़ बता रहा हूँ जो आप लोगों के पास हो सकती है, है तो उसको निकालिए, ढूंढिए आप, ठीक है। नेक्स्ट कॉइन ये है दोस्तों 5 पैसे का, इसमें लिखा हुआ देख सकते हैं आप, रुपए का बीसवां भाग, ठीक है। इसके मेटल की बात करें तो कॉपर निकल में था। वेट की बात करें तो लगभग 4 ग्राम का कॉइन होगा। साइज़ इसका 22 एम एम है, थिकनेस इसकी one point six seven M M है। दोस्तों जो इसमें रेयर कैटेगरी में आता है वो 1965 का हैदराबाद मिंट है, मतलब स्टार मिंट मार्क है। रेयर कैटेगरी में वैल्यू जा रही है इसकी छः सौ रुपये से पंद्रह सौ के बीच में, ठीक है। यूएनसी में है तो आपको पंद्रह सौ रुपये मिल सकते हैं। अगर कॉइन घिसा होगा तो वैल्यू कम हो जाएगी।
अब नेक्स्ट कॉइन देखते हैं कौन सा है। दोस्तों, कुछ टाइम पहले मैंने इस पाँच पैसे पे वीडियो आपके लिए अपडेट की थी, जो बिल्कुल इसकी वैल्यू बढ़ रही थी तो मेरे को अपडेट करना बहुत ज़रूरी होता है कि आप लोगों को पता लगे कि आपके कॉइन की वैल्यू बढ़ गई है। तो दोस्तों, पहला सिक, ये आप देख सकते हैं, पाँच पैसे का सिक्का है उन्नीस सौ चौरासी का, ठीक है? एल्युमिनियम मैग्नीशियम मेटल है इसका और वेट है इसका 1.3 ग्राम, साइज़ इसका 22 एम mm है, थिकनेस इसकी 1.5 पॉइंट mm है। उन्नीस सौ चौरासी में कैलकाटा मिंट की तरफ़ से इशू हुए थे। वैल्यू आज चल रही है पैंतीस सौ रुपये यूएनसी कंडीशन में। दोस्तों, ये सारी मार्केट वैल्यू मैं करंट बता रहा हूँ आपको, ठीक है? बार बार अपडेट कर रहा हूँ, ये करंट मार्केट वैल्यू है जो आज की डेट में चल रही है, पैंतीस सौ रुपये है इसकी, ठीक है? नेक्स्ट देखते हैं कौन सा कॉइन है। नेक्स्ट दोस्तों, आप देख सकते हैं दस पैसे का सिक्का है ये। आप इस सिक्के को अच्छे से देखें, यही दस पैसे का सिक्का होना चाहिए और कौन से सन का आपको ढूंढना है ये आप सुन लीजिए। इसके मेटल की बात करें तो एल्युमिनियम है, वेट की बात करें तो लगभग ढाई ग्राम का कॉइन होगा, साइज़ इसका है पच्चीस एम एम, थिकनेस इसकी one point two four M M, ठीक है, sorry one point nine two M M है दोस्तों, ठीक है। ये सिक्के आपको दो सन में कलेक्ट करने चाहिए, उन्नीस सौ तिहत्तर मतलब nineteen seventy three Hyderabad mint, value है पाँच सौ रुपये से आठ सौ रुपये के बीच में, same value nineteen seventy four Hyderabad mint, ठीक है, उन्नीस सौ तिहत्तर उन्नीस सौ चौहत्तर हैदराबाद मिंट रेयर कैटेगरी की है, वैल्यू यही है सेम, ठीक है ना, लास्ट आठ सौ रुपये यूएनसी कंडीशन। तो नेक्स्ट देखते हैं कौन सा है कॉइन। नेक्स्ट कॉइन देख, देखिए दोस्तों, ये है दस पैसे का। काफ़ी ज़्यादा लोगों के पास ये कॉइन होते हैं और मुझे आप इमेज सेंड करते हैं। तो दोस्तों मैं सिर्फ और सिर्फ जो पेड मेंबर हैं मेरे, जिन्होंने ये मेंबरशिप ले रखी है चैनल की, उनका ही रिप्लाई दे पाता हूँ व्हाट्सएप पे। और जो आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर मिलता है ये सिर्फ और सिर्फ मेंबर के लिए है, जो सब्सक्राइबर है वो कॉल नहीं कर सकते इस पर, ठीक है ना। आपको एक अलग से पेड मेंबरशिप है जो ज्वाइन बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं पैकेज कौन कौन से हैं, उन्हीं की मैं हेल्प कर पाता हूँ व्हाट्सएप पे, ठीक है। इसके लिए ख़ास टाइम निकालना पड़ता है, चेक करने पड़ते हैं कॉइन। तो दोस्तों इसमें टाइम बहुत वेस्ट होता है, तो ये पेड मेंबरशिप के लिए ओनली फॉर। ये सब्सक्राइबर के लिए वीडियो होती हैं, इस पर से भी आप देख के वैल्यू का अंदाज़ा लगा सकते हैं जो मैं क्या बता रहा हूँ। तो कई सब्सक्राइबर ने ये भेजे थे दस पैसे के सिक्के। तो दोस्तों आज आपको पता लग जाएगा इसमें कौन सा सिक्का आपको कलेक्ट करना चाहिए। इसके मेटल की बात करें तो बात करें तो स्टेनलेस स्टील है, वेट की बात करें तो दो ग्राम का होगा, थिकनेस इसकी one point five one M M है, शेप इसकी राउंड है। अगर आपके पास ये 1990 का कैलकाटा मिंट का है तो आपके पास एक rare coin है। वैल्यू की बात करें तो ढाई सौ से साढ़े छः सौ रुपये के बीच में वैल्यू है। यूएनसी कंडीशन में आपको साढ़े छः सौ रुपये तक मिल सकते हैं, ठीक है। ऐसे स्टील वाले कॉइन के दस पैसे के। ये दोस्तों दिखने में बहुत ही छोटा कॉइन होता है।
नेक्स्ट कॉइन देखिए दोस्तों, बीस पैसे का है। अगर आपके पास बीस पैसे के बहुत सारे कॉइन रखे हुए हैं तो आप इनमें से चेक करना कि मैं कौन सा बता रहा हूँ, कौन से सन का, कौन सी मिनट का आपको कलेक्ट करना है, ठीक है? इसके मेटल की बात करें तो एल्युमिनियम है। <clears throat> वेट की बात करें तो लगभग दो ग्राम का होगा। साइज़ इसका छब्बीस एम एम है, थिकनेस इसकी one point seven five M M है, ठीक है? तो दोस्तों आपको ये करना है उन्नीस सौ सत्तानवे का हैदराबाद मिंट का कलेक्ट करना है, ठीक है? नाइनटीन नाइन्टी सेवन का हैदराबाद मिंट, जो रेयर कैटेगरी का है, वैल्यू है ढाई सौ रुपये से आठ सौ रुपये के बीच में। यूएनसी कंडीशन में कॉइन है तो आपको आठ सौ रुपये मिल जाएंगे, ठीक है? रेयर कैटेगरी में है उन्नीस सौ संतानवे, नाइनटीन नाइन्टी सेवन। अब दोस्तों ये पच्चीस पैसे के कॉइन शुरू होने वाले हैं, तो आप ठीक से समझना कि इसमें पच्चीस पैसे के ऐसे ऐसे कॉइन आते हैं जो पचास पचास हज़ार रुपये के एक एक कॉइन, ठीक है? वो कौन से कॉइन है अब मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, जो जनरल सर्कुलेशन में इशू हुए थे, मतलब जारी करे थे आम पब्लिक के लिए। इनमें से कुछ रेयर आते हैं कॉइन, वो आप समझना कि आपके पास है या नहीं है, ठीक है? है तो आप चेक करिए, आपके पास पुराने कोई कॉइन पड़े हैं तो क्या पता आपकी किस्मत खुल जाए। और उन सिक्कों को मैं बिकवाने में आपकी पूरी हेल्प करूंगा, ठीक है? इन सिक्कों के मेटल की बात करें तो निकल है, वेट की बात करें तो लगभग तीन ग्राम का होगा, ढाई से तीन ग्राम दोस्तों। और साइज़ इसका होगा उन्नीस एम एम, थिकनेस इसकी one point four four M M, shape इसकी राउंड है। Nineteen sixty seven Bombay mint, value है पाँच सौ रुपये यूएनसी में। दोस्तों इस पच्चीस पैसे को देख लीजिए, ठीक है? पच्चीस पैसे लिखा हुआ है, ये दूसरा कॉइन है पच्चीस पैसे का ही, जो एक रेयर कैटेगरी में आता है। मेटल की बात करें तो कॉपर निकल है, वेट की बात करें तो ढाई ग्राम का होगा, साइज इसका उन्नीस एम एम है, थिकनेस इसकी one point three six M M है, शेप इसकी राउंड है। दोस्तों इसमें उन्नीस सौ अस्सी में बॉम्बे मिंट की तरफ से आया था, वैल्यू चल रही है तीस हज़ार रुपये से पचास हज़ार रुपये यूएनसी कंडीशन में। उन्नीस सौ चौरासी में हैदराबाद मिंट की तरफ से आया था, वैल्यू चल रही है छः सौ रुपये से एक हज़ार रुपये के बीच में। उन्नीस सौ पचासी में आया था बॉम्बे मिंट की तरफ से। ये सारे rare coin है जो बता रहा हूँ। बॉम्बे मिंट की वैल्यू चल रही है उन्नीस सौ पचासी की पाँच सौ रुपये यूएनसी कंडीशन में, ठीक है? घिसा हुआ है कॉइन तो वैल्यू ढाई सौ रुपये भी हो जाएगी। और दोस्तों आ गए हम ये गेंडे वाला पच्चीस पैसे के ऊपर, ठीक है? काफ़ी ज़्यादा लोग इस पर फेक वीडियो भी बना चुके हैं, तो अगर आपके पास भी ऐसे कॉइन हैं गेंडे वाले तो इस वीडियो में आप उसकी रियल वैल्यू जान जाएंगे कि कौन से वाला सिक्का है गेंडे का जो आपको एक अच्छी कीमत दिला सकता है। ये नहीं कि लाखों करोड़ों। अब आप देख लीजिए कि कौन से सन का आपके पास होना चाहिए।
इसके मेटल की बात करें तो स्टेनलेस स्टील है। वेट की बात करें तो लगभग तीन ग्राम का कॉइन होगा। साइज़ इसका उन्नीस एम एम है, थिकनेस इसकी one point five five M M है, शेप इसकी राउंड है। दोस्तों ये आपको कलेक्ट करना है उन्नीस सौ तिरानवे में हैदराबाद मिंट, ठीक है। वैल्यू जा रही है पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये के बीच में, ठीक है। यूएनसी कंडीशन में है तो आपको दो हज़ार रुपये तक मिल जाएंगे। अगर कॉइन घिसा हुआ है या उस पर मिट्टी लगी है, कहीं से घिसा हुआ है, कहीं से क्रैक है, तो वैल्यू कम हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। हैदराबाद मिंट 1993, ये गेंडे वाला रेयर है, ठीक है ना। बाकी और भी कोई कोई गेंडे वाले आते हैं अगला अलग सन के, तो उनकी वैल्यू नहीं है, उसको आप छोड़ दीजिए। ये आपके पास एक कॉइन है तो इसको आप कलेक्ट कर सकते हैं और आगे फ्यूचर में भी अच्छा आपको बेनिफिट मिल सकता है इससे, ठीक है। दोस्तों जो भी मैं आपको बता रहा हूँ कलेक्ट करने के लिए, इसको आप रखिए और फ्यूचर में अच्छा बेनिफिट आपको बिल्कुल मिलेगा, क्योंकि ये जनरल सर्कुलेशन में इशू हुए थे और काफ़ी ज़्यादा लो मिंट है इनकी, मतलब काफ़ी कम काम किया है उस मिंट ने जो भी ये वैल्यू है इसकी, ठीक है। तभी ये रेयर कैटेगरी के आज कॉइन बने हुए हैं। अगर आपके पास है, बेचने की जल्दबाजी ना करें कोई भी कॉइन, ठीक है। अगर बेचने की जल्दबाजी करेंगे तो कोई भी आपको कुछ भी नॉर्मल पैसे दे के आपको हटा देगा, ठीक है ना। तो कोशिश करें कि आप रखें, फ्यूचर के लिए अच्छा बेनिफिट आपको मिल सकता है। कई लोग दोस्तों इसमें इन्वेस्ट करते हैं rare coin में, जो आगे फ्यूचर में इनको बढ़ के वैल्यू मिले, बिल्कुल ऐसे करना भी चाहिए। जैसे दोस्तों कल ही एक मेरे सब्सक्राइबर का कॉल आया था, उनको 5 रुपीज़ का कॉइन चाहिए क्रॉप साइंस का फर्स्ट स्ट्राइक, ठीक है। उन्होंने किसी से पूछा, उन्होंने वैल्यू बताई होगी उनको सत्रह अठारह हज़ार रुपये कॉइन। अब ये नहीं पता कितना घिसा था, ज़्यादा घिसा है तो बिल्कुल उसकी वैल्यू कम हो जाएगी, मगर कम घिसा है तो उसकी वैल्यू ज़्यादा भी होगी। अगर यूएनसी में है तो वैल्यू बहुत ज़्यादा हो जाएगी। फर्स्ट स्ट्राइक जनरल सर्कुलेशन में इशू हुआ हुआ पाँच रुपये का एक कॉम्युनेटिव कॉइन है क्रॉप साइंस सेकंड का, ठीक है, सेकंड कांग्रेस, तो वो उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है। 5 रुपीज़ का सबसे रेयर कैटेगरी का कॉइन है, सबसे नंबर वन पे आता है वो। तो हम नेक्स्ट कॉइन देखते हैं इसमें। दोस्तों नेक्स्ट कॉइन आप शुरू कर रहा हूँ पचास पैसे के, जो काफ़ी ज़्यादा आपको वैल्यू दिला सकते हैं अगर आपके पास ऐसे कॉइन है तो, ठीक है। है तो आप वीडियो को मिस ना करें बिल्कुल भी, और ध्यान से सुनें और कहीं लिख लें आप। ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको एक वीडियो में कोई भी नहीं देगा, कोई यूट्यूबर नहीं देगा, ठीक है दोस्तों। अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना। लाइक करने से क्या होता है दोस्तों कि मेरी वीडियो आप नहीं भी किसी को शेयर करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पे शेयर हो जाएगी, बस इतना आप सपोर्ट करिए, ठीक है ना। लाइक करके थोड़ी रीच बढ़ जाती है इसकी, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पे जाएगी तो उनकी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प भी हो पाएगी दोस्तों।
बस मेरा बताने का, बनाने का, वीडियो बनाने का मकसद यही है कि आप लोगों को बस कुछ नॉलेज, बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कि कॉइन करेंसी मार्केट अलग ही चल रही है बिल्कुल, और इसकी में कीमत आपको बहुत अच्छी मिल भी सकती है। तो ये आप पचास पैसे का सिक्का देख रहे हैं। इसके मेटल की बात करें तो निकल है, वेट की बात करें तो पाँच ग्राम का कॉइन है, साइज़ इसका है चौबीस एम एम, थिकनेस इसकी one point six seven six seven M M है, शेप इसकी राउंड है। अब इसमें मैं आपको पचास पैसे में एक्सट्रीमली rare coin बताने वाला हूँ, जो नाइनटीन फिफ्टी सेवन बॉम्बे मिंट का है। वैल्यू है यूएनसी कंडीशन में साठ हज़ार रुपये। अगर कॉइन घिसा हुआ है तो वैल्यू कम होगी। और nineteen fifty nine Bombay mint value है पचास हज़ार रुपये। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखना, ये दोनों एक्सट्रीमली rare coin है। अब दोस्तों दूसरा पचास पैसे का सिक्का कवर कर रहा हूँ, ये भी आप देख लीजिए, आपके पास ऐसा वाला पचास पैसे का सिक्का है। इसका मेटल है कॉपर निकल, वेट है पाँच ग्राम, साइज़ इसका चौबीस एम एम है, थिकनेस इसकी one point three seven M M है, शेप इसकी राउंड है। अगर दोस्तों आपके पास ये सिक्का नाइनटीन सेवेंटी एट उन्नीस सौ अठहत्तर में बम्बई मिंट से है तो वैल्यू है इसकी ढाई हज़ार रुपये यूएनसी कंडीशन में। ठीक है दोस्तों, आपको ढाई हज़ार रुपये मिल सकते हैं यूएनसी कंडीशन में इस सिक्के के। ये आप ध्यान रखना। ये कई लोग पूछते हैं कि कहाँ मिलेंगे, तो दोस्तों आप कॉइन एग्जीबिशन में ना जाएं, आप ऑल एक्स, ट्विटर और अपना ही एक फेसबुक अकाउंट, इसी पे आप पोस्ट करें, या अमेज़ोन वेबसाइट पर, या सबसे बढ़िया होती है इंटरनेशनल वेबसाइट ईबे। इसकी इंफॉर्मेशन ईबे पे कैसे अपना आपको अटैच करना है, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने अगली वीडियो में दी हुई है। आप चैनल पे जाइए, आपको ईबे का आइकन बना हुआ दिख जाएगा चैनल पे। वीडियो आप सर्च करेंगे तो उसमें आप फुल इन्फॉर्मेशन जान सकते हैं कि ईबे पे आप अपना डॉक्यूमेंट वेरीफाई कैसे करवाएंगे, पूरा प्रोसेस। ठीक है ना। ठीक है दोस्तों, अब इसमें मैं बताऊंगा तो काफ़ी ज़्यादा बड़ी वीडियो हो जाएगी। ठीक है ना, चैनल पे जाएं और चैनल पे और भी अच्छी अच्छी वीडियो डली हुई हैं, तो सारी आप दे, आपको देखनी चाहिए। आप न्यू कलेक्टर हैं तो आपको ऐसी वीडियो देखनी चाहिए कि आपको आपके पास कौन से ऐसे सिक्के हैं जिसकी वैल्यू है। और ठीक से समझिए, ठीक से रोक रोक के आराम से देखिए, एक एक बारीकी देखिए मैं क्या क्या बता रहा हूँ। आपके हाथ में वो आपका सिक्का होगा, उसे मैच करिए निकाल के। ठीक है, तो ये पचास पैसा मैंने आपको बता दिया है। अब नेक्स्ट पचास पैसा दिखा रहा हूँ आपको कौन सा कलेक्ट करना चाहिए। अब देखिए दोस्तों, ये सबसे ज़्यादा लोगों के पास ये पचास पैसे मिलते हैं। अब इसमें कौन से आपको रेयर कैटेगरी के होते हैं ये नहीं पता, और कौन से कलेक्ट कौन से सन के करने चाहिए। ठीक है ना, इस वीडियो में हम यही जान रहे हैं कि कौन कौन से जो जनरल सर्कुलेशन में इशू हुए थे सारे कॉइन, पच्चीस के पच्चीस कॉइन बता रहा हूँ एक ही वीडियो में। तो ये पचास पैसा देखिए आपको कौन सा कलेक्ट करना चाहिए। इसके मेटल की बात है कॉपर निकल है, वेट की बात है लगभग पाँच ग्राम का कॉइन है ये, साइज़ इसका चौबीस एम एम है, थिकनेस इसकी वन पॉइंट फाइव एम एम है, शेप इसकी राउंड है।
अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
उन्नीस सौ अठासी नोएडा मिंट, वैल्यू है नौ हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये के बीच में, यूएनसी कंडीशन। और नाइनटीन एट्टी नाइन हैदराबाद मिंट, ठीक है, वैल्यू है एक हज़ार रुपये से बाईस सौ रुपये के बीच में, यूएनसी कंडीशन में होना चाहिए, तो आपको बाईस सौ रुपये में मिल जाएंगे। तो नेक्स्ट देखते हैं कौन सा कॉइन है। नेक्स्ट कॉइन देखिए दोस्तों, ये पचास पैसे का है, काफ़ी ज़्यादा छा था ये सर्कुलेशन में और काफ़ी ज़्यादा करोड़ों की तादाद में छपे हैं। अब इसमें भी एक रेयर कैटेगरी का आता है कॉइन, वो मैं आपके साथ साझा करने वाला हूँ इन्फॉर्मेशन। तो देखिए आपके पास ऐसा rare coin है आपके कलेक्शन में। इसके मेटल की बात करें तो स्टील है, वेट की बात करें लगभग वेट इसका चार ग्राम होगा, साइज़ इसका होगा चौबीस एम एम, थिकनेस इसकी one point five M M, ठीक है, one point four five M M, shape इसकी राउंड होगी। दोस्तों इसमें मैं आपको दो कॉइन बताने वाला हूँ रेयर कैटेगरी के, जो दोनों के दोनों उन्नीस सौ तिरानवे के हैं। बम्बई मिंट एक हज़ार रुपये वैल्यू है और हैदराबाद मिंट उसकी भी वैल्यू आपको एक हज़ार रुपये तक मिल सकती है यूएनसी कंडीशन में। थोड़ा सा स्केयर से में है उन्नीस सौ तिरानवे का कैलकाटा मिंट, वैल्यू मिल जाएगी आपको तीन सौ रुपये तक। तो नेक्स्ट देखते हैं कौन सा कॉइन है। नेक्स्ट है दोस्तों ये 1 rupees का कॉइन, आप देख रहे होंगे उन्नीस सौ सत्तर का है। मेटल इसका निकल है, वेट इसका दस ग्राम है, साइज़ इसका अट्ठाईस एम एम है, थिकनेस इसकी टू पॉइंट फोर एम एम है, शेप इसकी राउंड है। ऐसे सिक्के आपको उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ सत्तर में देखने को मिले होंगे। अब आपको उन्नीस सौ बासठ को छोड़ देना है, वैल्यू इसकी ज़्यादा से ज़्यादा सौ से डेढ़ सौ है। और जो उन्नीस सौ सत्तर है उसकी वैल्यू चल रही है यूएनसी कंडीशन में पाँच हज़ार रुपये से लेके आठ हज़ार रुपये के बीच में, ठीक है। अगर यूएनसी में कंडीशन में आपके पास बिल्कुल चमचमाता हुआ नया सिक्का है तो उसके आपको आठ हज़ार रुपये तक मिल सकते हैं। जी दोस्तों ये 1 rupees के आपको आठ हज़ार रुपये मिल सकते हैं और ये जनरल सर्कुलेशन में इशू हुआ था ये कॉइन। अब नेक्स्ट ये वाले 1 rupees है दोस्तों, ठीक है। अब इनमें से कौन सा आपको कलेक्ट करना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ रेयर बताऊंगा, स्केयर्स भी काफ़ी हैं इसमें, मगर मैं रेयर बता रहा हूँ इस वीडियो में, तो मैं रेयर पे ध्यान दे रहा हूँ जो आप लोगों को जल्दी से वैल्यू पता लगे कि आपके पास ये सिक्का रेयर कैटेगरी वाला है या नहीं है। इसमें मेटल की बात करें तो कॉपर निकल है, वेट की बात करें तो छः ग्राम का होगा, साइज़ इसका छब्बीस एम एम होगा, थिकनेस इसकी one point four seven M M है, शेप इसकी राउंड है। आपको कलेक्ट करना है उन्नीस सौ बयासी का बॉम्बे मिंट का, जो एक्सट्रीमली रेयर कैटेगरी का कॉइन है। वैल्यू जा रही है इसकी पैंतीस हज़ार रुपये से पचास हज़ार रुपये के बीच में, ठीक है दोस्तों। ये काफ़ी ज़्यादा रेयर कैटेगरी का कॉइन है। और एक और है इसमें, ये आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे उन्नीस सौ इक्यानवे का, ठीक है। ये दोनों की सेम वैल्यू चल रही है, इसकी मैं आपको बताना चाहूँगा उन्नीस सौ इक्यानवे चालीस हज़ार रुपये से पचास हज़ार रुपये के बीच में। यूएनसी कंडीशन में है तो आपको पचास हज़ार रुपये मिल सकते हैं। अगर आपका कॉइन घिसा हुआ है तो वैल्यू कम हो जाएगी, ठीक है ना? इस बात का आप ध्यान रखना, वैल्यू कॉइन की कंडीशन पे डिपेंड करती है। जितना अच्छा कॉइन उतनी अच्छी वैल्यू। नेक्स्ट ये 1 rupees है, ये क्रॉस वाले कॉइन आए थे अपने जनरल सर्कुलेशन में 2004, 2005, 2006 में, ठीक है ना? इसमें से आपको 2004 का कलेक्ट करना है। इसके मेटल की बात करें तो स्टेनलेस स्टील है। वेट की बात करें तो 5 ग्राम का होगा। साइज़ इसका 25 एम एम है, थिकनेस इसकी 1.5 एम एम है, शेप इसकी राउंड है। 2004 में जारी हुआ था। यूएनसी कंडीशन में वैल्यू चल रही है इसकी ग्यारह सौ रुपये तक, ठीक है। अगर कॉइन घिसा हुआ है तो वैल्यू डाउन हो जाएगी पाँच सौ रुपये से सात सौ रुपये के बीच में। ये ध्यान रखना दोस्तों, जो भी मैं बता रहा हूँ ये सब डिमांडिंग में है। इसकी मार्केट वैल्यू बहुत अच्छी है और डिमांड में है सारे के सारे कॉइन, जो रेयर वाले बता रहा हूँ मैं आपको सारे, ठीक है ना। ज़्यादातर तो दोस्तों रिपब्लिक इंडिया में आग लगी हुई है, कलेक्शन बहुत कर रहे हैं लोग, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा न्यू कलेक्टर जो जुड़े हैं। अब दोस्तों डिमांड तो बढ़ सकती है मगर सप्लाई नहीं बढ़ेगी। सप्लाई तो उतनी ही है जितने छपे हैं कॉइन पहले। डिमांड बढ़ेगी तो मार्केट वैल्यू भी बढ़ेगी। इसीलिए एक साल में मैं जब तक देख रहा हूँ कि कॉइन की मार्केट वैल्यू ही डबल हो गई है। उस 1 rupees का मैंने एग्जांपल दिया आपको उन्नीस सौ वो नाइनटीन फिफ्टी फोर का बॉम्बे मिंट का ग्यारह सौ थी, आज बाईस सौ रुपये हो गई यूएनसी कंडीशन में वैल्यू। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वैल्यू कितनी जल्दी बढ़ रही है करेंसी मार्केट में। अब नेक्स्ट है ये 2 rupees, इसमें देखिए आपको कौन सा कलेक्ट करना है। मेटल की बात करें तो कॉपर निकल है, वेट की बात करें तो छः ग्राम का होगा, साइज इसका है अट्ठाईस एम एम, थिकनेस इसकी nine point three M M है। दोस्तों ये कॉइन आपको 2004 का कैलकाटा मिंट का कलेक्ट करना है। वैल्यू है 1500 से 800 रुपये के बीच में, सॉरी 500 से 800 रुपये के बीच में। यूएनसी कंडीशन में है तो आपको 800 रुपये मिल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कॉइन देखते हैं कौन सा है। अब दोस्तों हम नेक्स्ट कॉइन पे आ गए, ये 5 rupees का कॉइन है। मेटल की बात करें कॉपर निकल है, वेट की बात करें तो 9 ग्राम का कॉइन होगा, साइज इसका होगा तेईस एम एम, थिकनेस इसकी तीन एम एम, ठीक है दोस्तों। शेप इसकी राउंड है। दोस्तों ये 5 rupees में आपको एक ही रेयर कैटेगरी का बताऊंगा मैं, स्केर्स में है मगर रेयर बता रहा हूँ मैं आपको, जो हैदराबाद मिंट है 2004 में, ठीक है। वैल्यू जा रही है इसकी ग्यारह सौ रुपये यूएनसी कंडीशन में। अगर कॉइन घिसा हुआ है तो 500 से 700 रुपये के बीच में आपको मिल सकते हैं। 2004 हैदराबाद मिंट। नेक्स्ट कॉइन देखते हैं कौन सा है। नेक्स्ट कॉइन देखिए दोस्तों, जनरल सर्कुलेशन में जो इशू हुआ था क्रॉस वाला कॉइन, जितनी जल्दी इशू हुआ था उतनी जल्दी बंद भी हो गया ये कॉइन। सुर्खियों में आ गया था दोस्तों, इसमें कुछ डाउट थे लोगों को जिससे दिक्कत हो रही थी, इसलिए इसको बंद कर दिया कॉइन को। फुल इन्फॉर्मेशन किसी और वीडियो में बताऊंगा। इसमें देखिए आप, मेटल इसका स्टील है, वेट इसका है छः ग्राम, ठीक है, साइज़ इसका तेईस एम एम है, शेप इसकी राउंड है। सिर्फ कैलकाटा मिंट में इशू हुआ था 2007 में, वैल्यू जा रही है बारह सौ रुपये यूएनसी कंडीशन में, ठीक है। जितना अच्छा सिक्का उतनी अच्छी वैल्यू आपको मिल सकती है।
कॉइन घिसा होगा तो वैल्यू डाउन हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो को अब आखिरी सिक्का कवर कर रहा हूँ, जो 10 रुपीज़ का है। इसके मेटल की बात करें तो निकल ब्रॉन्ज है, वेट की बात करें तो साढ़े सात ग्राम का है सिक्का ये। साइज़ इसका है सत्ताईस एम एम, थिकनेस इसकी वन पॉइंट एट एम एम है, शेप इसकी राउंड है। तो दोस्तों ये आए थे 2005, 2006, 2007 में, ठीक है। सबके सब नोएडा मिंट में इशू हुए थे। और इसमें आपको जो रेयर कैटेगरी बता रहा हूँ वो नोएडा मिंट की है 2005 से, ठीक है। वैल्यू है इसकी आठ सौ रुपये यूएनसी कंडीशन में। हाँ जी दोस्तों, ये एक दस रुपये का सिक्का आपको आठ सौ रुपये तक दिला सकता है अगर ये यूएनसी में है तो, ठीक है। अगर कोई घिसा भी है तब भी आपको चार सौ से पाँच सौ रुपये आपको दिला सकता है, इतना इसमें दम है कॉइन में। अगर आपके पास हैं ये कॉइन तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप बेचने में इंटरेस्टेड हैं, रेट तो मैंने आपको इसमें बता दिए, सिर्फ और सिर्फ रेयर कैटेगरी के बताए हैं इसमें मैंने आपको। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो एक लाइक और कमेंट जरूर करना, आपके पास कौन कौन से इसमें सिक्के हैं मेरे को बताना, ठीक है दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। Okay bye, take care.